बासी रोटी आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और एक विज्ञानिक बात बताता हूँ आपने देखा होगा कि जिन लोगों के पास ज्यादा पैसा है, वो लोग बिमारियों से ज्यादा ग्रसित हैं और जिन लोगों के पास पैसा कम है उन लोगों के पास बीमारियां भी कम हैं। इन दोनों के बीच का ये जो अंतर है पैसों को लेकर शायद ये बीमारियों के बीच का भी उतना ही अंतर है। क्योंकि हमारे पास जितना पैसा है उतना ही हमारा लाइफ स्टाइल चेंज हो जाता है। हम एक चीज अपने पैसों के दम पर जरूर करते हैं, ताजा खाना खाते हैं और हर चीज ताजी खाते हैं। ताजा खाया अगर कुछ बच गया तो उसे भैक दिया। हमने रोटी बनाई शाम को चार-पांच रोटी आगर बच भी गई तो सुबह किसी जानवर को खिला दिया। और यहीं पर हम सबसे बड़ी गलती करते हैं। आयरुवेद के अमसार बासी रोटी खाने के बहुत से फायदे हैं। और गरीब लोग कभी ऐसा नहीं करते। गरीब लोग बची हुई रोटी को घाते हैं। क्योंकि उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो रोटी को फेक सते है। वो अगर कोई खाना बच भी जाए तो उसे सुबह खा लेते हैं और यहीं पर वो कहीं न कहीं एक अच्छी चीज ज़रूर कर देते हैं आज का विज्ञान भी कहता है कि बासी चीज़ें खाने के फायदे हैं वो भी गेहूं की बनी हो तो हर बासी चीज का फायदा नहीं होता आज हम आपको गेहों की बनी हुई बासी रोटी खाने के फायदे बताएंगे ऐसे फायदे जिसे जानकर आप इतना हैरान होंगे कि आप सोचेंगे कि आज तक इतनी रोटीयां जो हमने फेक दी क्यों फेकी आज मैं आपको बताता हूँ बासी रोटी को अगर सुबह खाली पेट खाये जाए तो क्या फायदा होगा जब आप रात को रोटीयां बनाते हैं तो कुछ बच जाती है सुबह हम इने फेक देते हैं या जानवर को डाल देते हैं आज से ऐसा मत कीजिए आपको उन बासी रोटीयों को सुबह खाना है सुबह खाली पेट खाना कैसे है सुबह उठकर उन बासी रोटीयों को दूद में डुबो दीजिए पांच मिनट के बाद उस रोटी का आपको सेवन करना है दूद को गर्म नहीं करना, दूद के अंदर चीनी नहीं मिलाने, तिर्फ फीका दूद और वो भी बिना गर्म किये, खाली पेट उस रोटी को खाते हैं, उसके जो फायदे होंगे आप हैरान हो जाएंगे जानकर, सबसे बड़ा फायदा डायविटीज में है दोस्तों, डाय वाले 10 सालों में आपका शरीर खोखला हो जाता है, कुछ लोगों को ये लगता है कि शायद वो डायविटीज के कारण होता है, लेकिन नहीं, ये डायविटीज के कारण नहीं होता, ये होता है आपके दवाईयां खाने की वज़ा से, इसलिए जो लोग डायविटीज के द सिर्फ दो से तीन महीनों में हर रोज बासी रोटी खाने से डायविटीज खत्म हो जाती है High Blood Pressure के रोगी भी हर रोज दवाई खाते हैं High BP में हर रोज एक छोटी सी गोली खाते हैं वो छोटी सी गोली कितना बड़ा आपको नुकसान देती है आपके लिए high blood pressure यानि के hypertension एक silent killer है वो दवाई जब आप खाते हैं तो वो आपके high BP को कुछ नहीं करती वो सिर्फ कुछ समय का आपको relax देती है बस इतना ही करती है high BP की problem वहीं की वहीं आप एक चीज सोचिए जब आप डॉक्टर के पास जाकर high BP की शिकायत करते हैं तो डॉक्टर आपको उसका कारण क्यों नहीं बताता डॉक्टर आपको क्यों नहीं बताता कि आपका खून गाड़ा है सुबह खाली पेट पानी पियो वो आपको ये कहेगा अच्छा high BP है तो ये गोली खालो क्योंकि अगर आपको उसने ये बता दिया कि high BP का कारण क्या है तो उसकी डॉक्टर की दुकान बंद हो जाएगी फिर डॉक्टर के पास कौन जाएगा तो डॉक्टर ये चीज बताता ही नहीं है लेकिन हम आपको बता रहे हैं कि high BP का केस बहुत आसान होता है high BP में सिर्फ आपको खाली पेट बासी रोटी का सेवन करना है और कुछ नहीं सुबह खाली पेट गेहूं की बासी रोटी दूद में डूबो कर खाओ high BP की प्रॉबलम एक महीने में खत्म और उसके बाद हर रोज सुबह उठते ही चार-पाँच गिलास पानी पियो हर रोज खाली पेट पानी पियो high BP कभी नहीं होगा सच मानगे high BP की प्रॉबलम में सुबह खाली पेट भर पेट पानी पिजिये high BP की प्रॉबलम जड़ से खत्म हो जाएगी सुबह उठकर बासी रोटी को दूद में डूबो कर खाओ आपको कभी भी पेट से संबंदित कोई समस्या नहीं होगी इतना ही नहीं ये बासी रोटी वजन को भी कम करती है वजन पढ़ने से सभी परेशान है हम क्या करें वजन बहुत पढ़ गया हम exercise नहीं कर सकते जिम नहीं कर सकते time नहीं है time नहीं है कोई बात नहीं सुबा उठो बासी रोटी खाओ दूद में डूबो कर आपका बजन पहुत चल्दी कम होगा दोस्तों इस तरह से आप बासी रोटी के जरिए अपनी कई बीमारियों का इलाज कर सकते हैं आप बासी रोटी को आज से ही फेकना बंद करें और इसे खाना शुरू करें यहू की बनी हुई बासी रोटी हर रोज खाईए और शरीर को सुस्त रखिए आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे पेज को फॉलो करना ना भोलें अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें धन्यवाद